देश में कुरूना संक्रमन के कारण बिहार राजे के मजदूर जो बाहर राजे काम करने के लिए गए थे उनके वापस आने पर राजे सरकार श्रम संसादन विभाग के दौरा मुख्य मंतरी उद्दमी उजना के तहट रोजगार और स्वयम का व्यवसाई करने को लेकर 10 लाग का लोन दिया जा रहा है इसको लेकर बिहार सरकार के श्रम संसादन मंतरी जीवेश मिश्रा ने बताया कि बिहार आने वाले मजदूरों को सरकार रोजगार देगी इसको लेकर पंचायत स्थर पर साड़ी नौ लाख मजदूरों का स्किल मैपिंग कराया जा चुका है साथ ही आने वाले मजदूरों को राजे सरकार स्वयम का व्यवसाई करने के लिए लोन मुख्यमंत्री उद्दम ही ओजना के माध्यम से देने का कारे कर रहे है ताकि आने वाले मजदूर अपने हुनर और कोश्रों के माध्यम से अपना व्यवसाई कर बिहार के आन्य और लोगों को भी रोजगार देने का काम करें इस देशा में लोग बहुत काम करने जा रहे हैं कर रहे हैं परी लोगों को बाहर को बाहर से आने वाले को किसे प्रदकार की कोई तकलीफ नहीं हो जो आ रहे हैं उनका skill mapping करा करके आपको जनकारी होनी चाहिए मुझे बताते हुए खुसी हो रही है कि सारे 9 लाक लोगों को पंचायत वाइज हम लोगों ने skill mapping कराया है और बहुत सारे लोग यहां अपने काम को अस्थापित करके काम प्रारम भी कर चुके है और आने वाले दिनों में आदर्निय मुखमंत्री जी के सहयोग से मुखमंत्री उद्धमी योजना जो बिहार सरकार चला रही है उद्ध्योग विभाग के मुध्यम से हम लोग उस योजना का भी लाव सभी स्रमिकों को देने जा रहे हैं जिसको आने वाले दिनों में प्रोजेक्ट स्टार्ट होने के बाड़ा महिने के बाद एक साल के बाद 84 असान किस्तों में उनको लटाना है तो हम समझते हैं कि अगर जिनके पास हुनर है उनके लिए आउशर है मौका है कि आप अपने हुनर के हिसाब से यहां रोजगार प्रारंब करिये और खुद मालिक बनिये अपने ब्यवसाय का और साथ में दो-चार लोगों को उसमें रोजगार दीजिये भी हम लोग तो उस दिशा में काम कर रहे हैं हम लोग केवल रोजगार देने वाले लोगों को नहीं खोज रहे हैं और उनको पुरसाइद कर रहे हैं हम रोजगार जो ब्यवसाय करके रोजगार दे ऐसे लोगों को भी बरी शंख्या में हम लोग तलास रहे हैं कि बड़ा आउशर खड़ा हो बिहार के अंदर, बिहार के जो निपुन लोग हैं, बिहार के जो हमारे स्रमिर हैं, स्रमिक भाई हैं, वो बिहार के अंदर ही रहे ताकि हम लोग जो कहते हैं कि स्रमियों जैते उसको हम लोग चरितार्थ कर सकें. ऐसे ही खबरों के लिए करें सेट 24 लाइव को सब्सक्राइब साथ ही साथ दिये गए बेल आइकन को भी दबाएं थैंक यू